Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज हम सीखेंगे बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही प्यारा और बहुत ही यूनिक सा एकदम इजी Sweater Design, जिसे आप किसी भी वक्त बना सकते हो, कहीं भी बैठे बना सकते हो। वहाँ पर आपको कोई टेंशन नहीं होगा। वैसे तो ये केवल वन रो की डिजाइन है, लेकिन ये फोर रो में फ्रेंड्स कंप्लीट होगा। हमेशा हम आपके लिए लेकर आते हैं आसान और खूबसूरत सा डिजाइन। इसे आप किसी भी ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हो। फ्रेंड्स, ये DesignPattern जो है सिक्स के मल्टीपल बनेगा और ये डिजाइन जो है ना प्लस फोर फंदा आप एक्स्ट्रा लेंगे तो आपका डिजाइन अच्छी तरीके से सेट हो जाएगा। यहाँ पर हमने ट्वेंटी एट फंदे लिए हुए हैं। तो चलिए DesignPattern स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में बेल आइकन की घंटी है उसे प्रेस करना नहीं भूलिएगा, जिससे कि हमारा नेक्स्ट वीडियो आपको तुरंत प्राप्त हो सके। तो देखिए फर्स्ट रो है, फर्स्ट फंदा स्लिप करेंगे और पूरी सिलाई को फ्रेंड देखिए इस तरीके से सीधा बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, आप पूरा वीडियो देखा करिए और डिजाइन इसके बाद देखिए, अगर आपको अच्छी लगती है तो आप अच्छे कमेंट में आप बताइए कि आपकी डिजाइन अच्छी है। अगर नहीं अच्छा लगता है तो ये भी आप बता दीजिए कि आपकी डिजाइन अच्छी नहीं है, इससे अच्छी डिजाइन आप बनाएं। तो हम ज़रूर कोशिश करेंगे कि आपके मनपसंद डिजाइन लेकर आते रहें। तो फ्रेंड्स, वैसे हम चूज हमेशा आसान और खूबसूरत डिजाइन ही लेकर आते हैं, क्योंकि आजकल के समय में समय जो है सबके लिए कम है। इतना लाइफ बिजी हो चुका है कि बैठ करके हम घंटों बैठ के डिजाइन नहीं बना सकते। तो आसान आसान डिजाइन लेकर आते हैं जिससे देखने में भी खूबसूरत लगे और फटाफट ये डिजाइन बन जाए। तो देखिए इस तरीके से हम फर्स्ट रो को ऐसे सीधा बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। तो फ्रेंड देखिए फर्स्ट रो हमारा कंप्लीट हो गया। अब सेकेंड रो ध्यान से देखिएगा। यहाँ पर देखिए फर्स्ट फंदा हम स्लिप करते हैं और थ्री फंदा उल्टा बुनेंगे, वन टू थ्री। देखिए साइड का एड स्टिच लेकर हमारे ये फोर फंदे हो गए। धागा बैक साइड ले जाएंगे, टू फंदा सीधा बुनेंगे, वन टू, धागा अपनी साइड लाएंगे। अब देखिए यहाँ पर फोर फंदे उल्टा बुनेंगे, वन टू थ्री फोर। देखिए धागा पीछे ले जाएंगे, टू फंदा सीधा बुनाई करेंगे, धागा आगे लाएंगे, देखिए टू फोर फंदा उल्टा बुनेंगे। देखिए टू फंदा हुआ, थ्री फोर, धागा पीछे ले जाएंगे, टू फंदा सीधा बुनाई करेंगे। देखिए इस तरीके से टू फंदा हम सीधा बुनाई कर लेते हैं। इसके बाद धागा अपनी साइड लाएंगे, फोर फंदा उल्टा बुनेंगे, वन टू थ्री फोर, धागा पीछे, टू फंदा सीधा बुनेंगे, वन टू, धागा आगे लाएंगे। देखिए ये फोर फंदा हमारा है, इसे हम उल्टा बुन देंगे। थ्री फंदा डिजाइन के वन साइड का एड स्टिच है, तो ये चारों फंदे हम इस तरीके से उल्टा बुनाई कर देंगे। तो ये हमारा देखिए फ्रेंड्स ये सेकेंड रो कंप्लीट हो चुका है। अब हमारा ये जो है थर्ड रो है राइट साइड। तो देखिए राइट साइड में आपको कुछ नहीं करना है, बस आपको पूरी सिलाई ऐसे सीधा बुनते हुए कंप्लीट करना है। तो आप थर्ड रो को देखिए इस तरीके से सीधा बुनाई करेंगे। यही देखिए सिक्स फंदे है ना, और सिक्स सिक्स फंदों में डिजाइन पैटर्न बनेगा। जब आप ये जो टू फंदे हैं ना, इनको आप जब फोर रो में आएंगे तो इन टू फंदों, जो फोर फंदे हमारे हैं बीच के टू फंदे जो हैं, इनको हम सीधा बुनाई करेंगे, ठीक ना। ये हमने टू फंदे इधर सीधा बुनाई किया था, जब वहाँ से बैक साइड हम रॉन्ग साइड में इन टू फंदों को सीधा बुनेंगे। तो इस तरीके से आप जो है रो फोर को ऐसे सीधा बुनते हुए कंप्लीट कर लीजिए। इसे किसी भी प्रोजेक्ट में फ्रेंड्स अप्लाई कर सकते हैं, जैसे कि gent sweater, baby sweater, cap, shoes, ladies cardigan, किसी भी Sweater में आप इसे आप अप्लाई कर सकते हो। तो देखिए यहाँ पर हमने ये थर्ड रो कंप्लीट कर लिया है। ये रो फोर है और ये बैक साइड है। तो देखिए फर्स्ट फंदा हम स्लिप कर लेंगे, ठीक ना। अब धागा पीछे ले जाएंगे। अब इन टू फंदों को हम सीधा बुनेंगे, वन टू, धागा आगे लाएंगे। अब देखिए फोर फंदा उल्टा बुनेंगे, वन टू थ्री फोर, धागा पीछे ले जाएंगे, टू फंदा सीधा, वन टू, धागा आगे, फोर फंदा उल्टा, वन टू थ्री फोर, धागा पीछे, टू फंदा सीधा, धागा आगे, फोर फंदा उल्टा, वन टू थ्री फोर, धागा पीछे, टू फंदा सीधा, धागा आगे, फोर फंदा उल्टा, वन टू थ्री फोर। अब लास्ट के थ्री फंदा है, धागा पीछे ले जाएंगे, टू फंदा सीधा बुनाई करेंगे, वन फंदा उल्टा। तो फ्रेंड देखिए ये वन से लेके फोर रो हमने इस तरीके से बुनाई किया है और यही जब आप रिपीट करते जाओगे ना तो पूरी डिजाइन देखिए फ्रेंड्स। तो फ्रेंड देखिए जब आप डिजाइन बनाते जाएंगे ना तो देखिए कितनी प्यारी और खूबसूरत सी ये छोटे पैटर्न में डिजाइन छोटे छोटे बूटियों में बनकर आती है। बहुत ही इजीली बन जाता है फ्रेंड्स और बहुत ही प्यारा ये दिखता है। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये डिज़ाइन अच्छी लगी हो, मेरा बताने का तरीका अच्छा लगा हो तो प्लीज़ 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 वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फ्रेंड्स वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट डिजाइन के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye.